हलो एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है ओके क्रेजिट में मैं आपके साथ तमन्ना एक बार फिर से आपके लेकर आई हूँ एक निया बिजनस आईडिया फ्रेंज अगर आप थोड़ा-बहुत फैशन की नॉलेज रखते हैं आपको टेक्स्टाइल बिजनस के बारे में थोड़ा सा पता है या फिर आप कुछ ऐसा बिजनस शुरू करना चाहते हैं जो कपड़ों से रिलेटिट हो तो आज हम आपको बताएंगे किस तरह से आप प्रिंटिट टीशिर्ट का बिजनस शुरू कर सकते हैं क्योंकि प्रिंटिट टीशिर्स आज को बहुत चीज़े हम आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको हमारे चानल के सब्सक्राइब करना होगा वीडियो पसंदाए तो लाइक कीजिए बेल आइकॉन का बटन दबाए और कमेंट सेक्शन में अगर आपको कोई क्वेरी है या फिर आपके पास कोई आईडिया है तो आ आप इस बिजनस को पचास हजार से लेकर 80,000 तक शुरू कर सकते हैं यह रखम यहां पर एवरेज बिजनस के लिए बताए गई है अगर आप बहुत चोटे स्थर पर शुरू करना चाहते हैं तो आप और भी कमनेवेश में शुरू कर सकते हैं यदि आप बहुत बड़े दिए जॉंप या स्टोर लेकर शुरू करना चाहते हैं तो यह लागत लाघखों में जा सकती है यह आप पर डिपेंट करता है कि आप इस बिजनस को किस स्थर पर शुरू करते हैं और आपका बजट टीशिट की कीमत और बचत यदि आप प्रिंटिट करने के लिए एक सामाने क्वालिटी की वाइट टीशिट लेते हैं उस टीशिट की कीमत मालीजी 120 रुपए है प्रिंटिंग कॉस्ट लगबग 1-12 रुपए के बीच आएगी आप उसे कम से कम 200-300 रुपए में बेच सकते है इस तरह आप हर टीशिट में अच्छी खासी बचत कर सकते हैं यदि आपकी कप्रे और डिजाइन की क्वालिटी अच्छी है तो ये बिजनेस दिन दुगना रात चुगना तरक्की कर सकता है अन्ने लोगों की तरह आप भी अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर जा सकते हैं प्रोमोशन के साथ साथ आप ऑनलाइन ओर भी ले सकते हैं सोशल मीडिया ये आपकी बिजनेस की मार्केटिंग के लिए अच्छा विकल्प है इसमें बहुत अधी खर्च भी नहीं आएगा ऑनलाइन लोग आपके प्रोड़क्ट को खरीच सकें ट्रस्ट कर सकें आपकी सबी बारएकियों से वाकिफ हो जाते हैं तो आप अपने बिजनस को ऑनलाइन भी ले आ सकते हैं जी हां ऑनलाइन बिजनस ले जाने का मतलब है कि आप अपनी शौप को अपने ब्रांडिड नेम से वेबसाइट बना कर लोगों तक ले जाना लेकिन इससे पहले आपको काफ आप इस बिजनस की ग्रोथ के लिए महंगी मशीन का उप्योग कर सकते हैं इससे बहतर क्वालिटी और अधिक संख्या में टीशिर्ट प्रिंटिंग हो सकती हैं बता दें कि सबसे ही सस्ती मशीन मैनूल होती है इससे एक टीशिर्ट लगबग एक मिनिट में तयार हो जाती ह इसलिए कम समय में अच्छी क्वालिटी वाला काम हो तो और क्या चाहिए तो आप अपना निवेश बढ़ा कर अच्छी मशीन ले सकते हैं जो आपकी बिजनस के भविश्य को उजवल कर सके प्रॉफिट कितना होगा चोटे और सामानिस तर पर इस बिजनस को करने में आप हर महीने इस बिजनस से 30 से 40,000 रुपे कमा सकते हैं अगर आप इस बिजनस में कामयाब हो गए तो अपने निवेश को बढ़ा कर बिजनस का दाइरा बढ़ा सकते हैं एक ब्रांड बनने के बाद आप लाखों में कमा सकते हैं और अपने बिजनस को हर जगा फैला सकते हैं तो यह तमाम पहलू हमने आपको बता दिये कि किस तरह से आप एक स्टार्टप दे सकते हैं इस बिजनस को और आप कितनी लागत में और फिर कितने समय बाद आपको प्रॉफिट आना शुरू हो सकता है तो फिलहाल इस वीडियो में इतना है लेकिन बाकी के तमाम वीडियो के लिए आप बने रहे हैं हमारे साथ और एक बाद फिर से सब्सक्राइब कीज़े हमारा चानल